So hi everyone, hope you are fine and doing well. तो यहाँ पे हम स्टार्ट करेंगे BULK PROPERTIES OF MATTER को, जो कि इलेवेंथ पोर्शन में मेंशन रहता है एंड काफ़ी लेंदी चैप्टर एंड काफ़ी मोस्ट इंटरेस्टिंग मैं कहूँगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन जो होते हैं वो डायरेक्ट पूछे जाते हैं। अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो तब जाके आप वो चीज़ें या वो क्वेश्चन ईजिली कर पाते हो। अगर मैकेनिक्स की मैं बात करूँ, जो इलेवेंथ वाला पहला पोर्शन था, पहले चार या पाँच चैप्टर्स, तो like laws of motion, motion हो गया, वर्क पावर एनर्जी, ग्रेविटेशन, तो वहाँ पे आपको एक तो कैलकुलेशन पे होल्ड होना चाहिए, लाइक आपको मैथमेटिकल टूल्स आने चाहिए, डिफरेंशिएशन, इंटीग्रेशन हो गया, वेक्टर्स हो गए। बट यहाँ पे आपको उन चीज़ों की नीड नहीं रहेगी, क्योंकि यहाँ पे जो क्वेश्चन होंगे उनमें ना ही डिफरेंशिएशन इन्वॉल्व होगी, ना ही इंटीग्रेशन, ना ही वेक्टर वाला पोर्शन इन्वॉल्व होगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन जो पूछ-, पूछे जाते हैं डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड पूछे जाते हैं, बट, बट आपकी जो कॉन्सेप्ट्स होने ना वो बहुत ज़्यादा क्लियर होने चाहिए, क्योंकि यहाँ पे ये चैप्टर डिमांड करता है आपकी मेंटल पावर या फिर आपकी इमेजिनेशन पावर को, आप कितना इमेजिन कर पाते हो चीज़ों को। तो ये चैप्टर मैं कहूँगा काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, ठीक। तो यहाँ पे स्टार्ट करेंगे चैप्टर को। तो यहाँ पे जो टॉपिक्स मेंशन किए गए हैं, पहले यहाँ पे स्ट्रेस स्ट्रेन करूँ, हुक्स लॉ, ठीक, elasticity, different modulus, bulk, shear, ठीक। बट हम क्या करेंगे, पहले हम पहले देखेंगे स्ट्रेस क्या होता है, स्ट्रेन क्या होता है, उन चीज़ों को हम पहले अंडरस्टैंड करेंगे, फिर हम आगे जाकर जो ये वाले चैप्टर की का मेन टॉपिक होता है that is Hooke's law. तो हुक्स लॉ की ही बुनियाद पे ये पूरा, अ, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इस चैप्टर की, तो ये चैप्टर वर्कआउट करता है कहाँ पे, हुक्स लॉ पे। क्लियर। तो पहले हम देखेंगे स्ट्रेस क्या होता है, स्ट्रेन क्या होता है। बट बिफोर नोइंग स्ट्रेस या फिर स्ट्रेन, हमें जानना होगा vertical plane and horizontal plane के दरमियान डिफरेंस क्या होती है। You have to identify the vertical plane and horizontal plane. Generally आपने एट्थ नाइन, नाइन्थ मैथ्स में पढ़ा होगा कि प्लेन क्या होता है, डिफरेंट, अ, शेप्स में, थ्री डी शेप्स में आपने अंडरस्टैंड ये किया होगा मेंसुरेशन में। बट यहाँ पे एक बार फिर हम देखेंगे वर्टिकल प्लेन क्या होता है, हॉरिजॉन्टल प्लेन क्या होता है, क्योंकि ये चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपको ये चीज़ें क्लियर है तो आप बाकी चीज़ों को ईजिली आइडेंटिफाई कर पाते हो। क्लियर। तो बेटा यहाँ पे ध्यान रखो। तो अगर मैं बात करूँ नीट या फिर जे डबल ई की, तो नीट में पहले इस चैप्टर से ट्वेल्व टू सिक्सटीन मार्क्स आते हैं। कितना? Twelve to sixteen marks. And J double E की अगर मैं बात करूँ तो जे डबल ई में यहाँ पे अराउंड एट मार्क्स पूछे जाते हैं। तो नीट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने अभी आपको बोला यहाँ से जो क्वेश्चन आएँगे वो डायरेक्ट आएँगे। क्लियर। तो पहले हम देखेंगे यहाँ पे वर्टिकल प्लेन क्या होता है, हॉरिजॉन्टल प्लेन क्या होता है, इन दो, इनको डिफरेंशिएट करेंगे। तो देखो बेटा यहाँ पे ये है कोई ब्रेड, यहाँ पे आपने खाई होगी। तो जनरली जो ब्रेड होती है ना, ब्रेड होती है कोई थ्री डी फिगर, क्लियर। मैं इसको मान के चलता हूँ ये है क्यूबाइड, यहाँ पे क्यूबाइड फिगर, क्लियर। तो जब हम घर में ब्रेड लाते हैं तो विद हेल्प ऑफ नाइफ हम क्या करते हैं, ब्रेड की स्लाइसिंग करते हैं, यानी कि ब्रेड को कट करते हैं, क्लियर। तो ये जो कट हम यहाँ पे ब्रेड को मार रहे हैं, देखो बेटा, तो यहाँ पे ब्रेड के डिफरेंट प्लेन बन रहे हैं, ध्यान दो यहाँ पे ब्रेड के डिफरेंट प्लेन बन रहे हैं, ठीक, प्लेन बन रहे हैं, यानी कि हम क्या कर रहे हैं ब्रेड को यहाँ पे जनरली हम, अगर मैं कहूँ कि, अ, शीट लाइक स्ट्रक्चर में हम यहाँ पे ब्रेड को डिवाइड कर रहे हैं, ठीक, क्लियर। तो ये जो प्लेन आपको दिख रहे हैं ना यहाँ पे, ये है वर्टिकल प्लेन, देखो बेटा ये है यहाँ पे वर्टिकल प्लेन, क्लियर। तो ये है वर्टिकल प्लेन। अगर इन प्लेन की मैं बात करूँ तो ये प्लेन जो है ना यहाँ पे, ये है हॉरिजॉन्टल प्लेन, क्लियर। तो आपको पहले डिफरेंशिएट करना है वर्टिकल प्लेन क्या होता है, हॉरिजॉन्टल प्लेन क्या होता है। तो these are horizontal planes and these are vertical planes, clear. अपनी कॉपी में नोट डाउन करो। तो यहाँ पे मैं दिखाऊंगा, देखो बेटा ये निकला यहाँ पे एक वर्टिकल प्लेन, ये निकला यहाँ पे एक और वर्टिकल प्लेन, ये एक और वर्टिकल प्लेन, तो ये एक और वर्टिकल प्लेन, क्लियर। तो ये एक वर्टिकल प्लेन यहाँ पे कहलाएगा। अगर हॉरिजॉन्टल की मैं बात करूँ तो ये हो गया एक हॉरिजॉन्टल प्लेन यहाँ पे, ये हो गया एक और, तो ये हो गया एक और, तो ये हो गया एक और, क्लियर। तो these are horizontal and vertical planes. आगे हम देखते हैं मेन टॉपिक। अब बिफोर नोइंग स्ट्रेस क्या होता है, स्ट्रेस के टाइप क्या होते हैं, we should be able to identify कि normal force and shear force क्या होता है, clear. Normal force and shear force क्या होता है। देखो बेटा, अगर मैं यहाँ पे नॉर्मल फोर्स की बात करूँ, जो फोर्स होते हैं ना on the basis of application of force, यानी कि फोर्स कहाँ पे लग रहा है, फोर्स की डायरेक्शन क्या है, तो हम यहाँ पे फोर्स को डिवाइड करते हैं दो कैटेगरीज में, ठीक। जनरली आपने कंप्रेशन एंड टेंशन या फिर पुश एंड पुल पढ़ा होगा, बट यहाँ पे हम इन टर्म्स ऑफ एप्लीकेशन यानी कि इन टर्म्स ऑफ डायरेक्शन भी देखेंगे कि फोर्स की डायरेक्शन क्या है, किधर की ओर फोर्स लग रहा है। तो हम फोर्स को डिवाइड करते हैं दो कैटेगरीज में, एक होता है नॉर्मल फोर्स एंड दूसरा होता है shear force, clear. अब नॉर्मल फोर्स क्या होता है? नॉर्मल फोर्स होता है जब भी फोर्स किसी भी सरफेस पे या किसी भी बॉडी पे परपेंडिकुलर लगे, यानी कि 90 डिग्रीज पे लगे, क्लियर। लाइक यहाँ पे देखो यह है थ्री डी फिगर, तो यहाँ पे जो फोर्स लग रहा है एफ, ये लग रहा है परपेंडिकुलर, क्लियर। यहाँ पे जो फोर्स लग रहा है ये लग रहा है परपेंडिकुलर टू दी सरफेस, यहाँ पे क्या लग रहा है परपेंडिकुलर, क्लियर। टू डी में आप इजीली पहचान पाओगे, लाइक ये लग रहा है फोर्स यहाँ पे 90 डिग्रीज पे, ये लग रहा है 90 डिग्रीज पे, ये लग रहा है 90 डिग्रीज पे। तो these are all normal force. तो नॉर्मल फोर्स है जब भी फोर्स परपेंडिकुलर लगे या फिर 90 डिग्रीज पे। अब अगर मैं यहाँ पे बात करूँ शियर फोर्स की, तो शियर फोर्स क्या होता है बेटा? शियर फोर्स होता है जब भी फोर्स किसी बॉडी के पैरेलल यानी कि 180 डिग्री से अलोंग फोर्स लगे, क्लियर।
तो ये है कोई बॉडी यहाँ पे, ये है कोई बॉडी, तो ये बॉडी के पैरेलल यहाँ पे फोर्स लग रहा है। क्या लग रहा है? ये बॉडी के पैरेलल यहाँ पे फोर्स लग रहा है, तो ये क्या लाएगा यहाँ पे? Shear force. क्या कहलाएगा? Shear force. देखो यहाँ पे हम देखते हैं फिगर में, देखो ये जो फोर्स लग रहा है ये लग रहा है शियर फोर्स, ये जो फोर्स लग रहा है ये लग रहा है शियर फोर्स, ये जो फोर्स लग रहा है ये लग रहा है शियर फोर्स। तो फोर्स जब भी पैरेलल लगे तो वो कहलाएगा शियर फोर्स। टू डी में देखते हैं, ये जो फोर्स लग रहा है ये लग रहा है शियर फोर्स, अगेन ये फोर्स लग रहा है शियर फोर्स, ये लग रहा है शियर फोर्स, ये लग रहा है शियर फोर्स। तो ये आपको आइडेंटिफाई करना है कि फोर्स की डायरेक्शन या फिर एप्लीकेशन क्या है, उस, वो वाली एप्लीकेशन कहाँ की ओर है या फिर वो वाली डायरेक्शन कहाँ की ओर है। तो यहाँ पे हम आइडेंटिफाई करते हैं टू टाइप्स का फोर्स। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन है, ये आपके लिए मैंने रखा है यहाँ पे, force one two three four and five, you have to identify the type of force की शियर कहाँ पे है, नॉर्मल कहाँ पे है। क्लियर। नेक्स्ट हम अपने टॉपिक के बारे में अब बात करेंगे जो कि हमारा मेन टॉपिक है यहाँ पे। तो वी हैव टू अंडरस्टैंड यहाँ पे कि स्ट्रेस क्या होता है, स्ट्रेन क्या होता है। फिर हम uh, यहाँ पे अंडरस्टैंड करेंगे जो कि बेसिस है इस चैप्टर की, दैट इज हुक्स लॉ। ठीक, हुक्स लॉ, वहाँ पे stress strain curve, different types of modulus, जहाँ से नीट एंड जे डब्ल्यू का क्वेश्चन बनता है। Clear. But before that you have to understand these things, and यहाँ पे काफ़ी इमेजिनेशन की रिक्वायरमेंट है। Clear. Let me first stop the data here. देखो बेटा यहाँ पे स्ट्रेस मैंने ऑलरेडी आपको मेंशन किया हुआ है, difference between stress and pressure मैंने आपको पढ़ाया था, बट यहाँ पे हम अच्छे से कवर अप करेंगे स्ट्रेस को। देखो जो स्ट्रेस होता है ना, अगर मैं स्ट्रेस की बात करूँ, देखो किसी भी बॉडी पे जब हम फोर्स अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे थ्री डी में समझते हैं, ये है कोई बॉडी, तो ये बॉडी पे मैं यहाँ पे फोर्स अप्लाई कर रहा हूँ, यहाँ पे आउटवर्ड फोर्स है तो ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा टेंशन, क्योंकि जब भी आउटवर्ड फोर्स होगा तो हम उसको बोलते हैं जनरली नाइन्थ टेंथ लैंग्वेज में हम बोलते थे यहाँ पे पुल, बट यहाँ पे हम बोलते हैं टेंशन कहाँ पे, इलेवेंथ में, यानी कि टेंशन जो होता है दैट इज़ पुल, कंप्रेशन जो होता है दैट इज़ पुश। क्लियर, इतना तो क्लियर है। तो यहाँ पे मैं क्या क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे बॉडी पे मैं फोर्स यानी कि टेंशन में अप्लाई कर रहा हूँ, तो मैं राइट वर्ड की ओर यहाँ पे फोर्स को अप्लाई कर रहा हूँ, तो ये बॉडी क्या चाहेगी, ये राइट वर्ड में जाना चाहेगी, क्योंकि एक्सटर्नल फोर्स जो है ना ये राइट वर्ड में लग रहा है। But but according to Newton's third law, to every action there is equal but opposite reaction. तो ये राइट वर्ड जाना चाहती है, ये फोर्स जो है ना ये इसको राइट वर्ड ले जाना चाहता है, बट बॉडी क्या चाहेगी, ये इसको अपोज करेगी। क्या करेगी, अपोज करेगी। तो लेट मी यहाँ पे मैं एक प्लेन बनाता हूँ। तो देखो बेटा यहाँ पे ये है कोई प्लेन यहाँ पे, ठीक, यहाँ पे मैंने बनाया कोई प्लेन।
जो आपको रेड में दिख रहा है। तो लेट एक प्लेन मैंने यहाँ पे लिया है। ये प्लेन क्या करेगा यहाँ पे, ये प्लेन यहाँ पे जो फोर्स लग रहा है ना इसको रेजिस्ट करेगा। क्या चाहेगा ये, इसको रुकाना चाहेगा, पहले रुकाना चाहेगा, बिल्कुल ये इसको रेजिस्ट करेगा। एंड यही जो इंटरनल रेजिस्टेंस मिलेगी पर यूनिट एरिया, एंड जो एरिया यहाँ पे इन्वॉल्व होगा ना, ये वाला एरिया जो मैंने यहाँ पे मेंशन किया, या फिर यहाँ पे जो एरिया होगा ये इक्वल होगा, ये है लेंथ यहाँ पे, ये है ब्रेडथ यहाँ पे, ये है हाइट। तो ये एरिया कितना होगा ये वाले फेस का, ये होगा बी इंटू एच। क्या होगा, बी इंटू एच। क्लियर, क्योंकि लेंथ यहाँ पे इन्वॉल्व नहीं होगी। ठीक, जनरली प्रेशर के क्वेश्चन में मैंने आपको ये कराया था कि how to find the area, जहाँ पे, आ, फोर्स लग रहा है वो एरिया कैसे निकालना है हमें, यानी कि प्रेशर कहाँ पे होगा, कहाँ पे डेवलप होगा, किस एरिया पे डेवलप होगा, ये मैंने आपको सिखाया था। तो यहाँ पे भी, हम्म, देखिए, तो ये एरिया इन्वॉल्व होगा बी इंटू एच। तो यहाँ पे एक्सटर्नल फोर्स के कारण यहाँ पे इंटरनल फोर्स डेवलप हुआ, तो यही internal force per unit area, clear, तो ये कहलाता है स्ट्रेस, या हम बोलेंगे in short internal resistance offered by a body, यानी कि एक बॉडी इंटरनली कितना रेजिस्ट करती है वो फोर्स को पर यूनिट एरिया, वो कहलाता है स्ट्रेस। क्लियर। तो मैथमेटिकली अगर हम बात करें तो मैथमेटिकली हम बोलते हैं स्ट्रेस होता है फोर्स अपॉन एरिया, यानी कि फोर्स कितना है डिवाइड बाय एरिया कितना है। बट आपको याद क्या रखना है यहाँ पे, जो फोर्स यहाँ पे इन्वॉल्व है this force is totally internal. क्या है, टोटली इंटरनल, काफी इंपॉर्टेंट है। ये जो फोर्स यहाँ पे है it is totally internal. Clear. तो internal force per unit area, clear. तो ये जो फोर्स यहाँ पे है ये है इंटरनल। तो स्ट्रेस क्या होगा, internal force per unit area, internal force per unit area. And इसी डेफिनेशन के आधार पे ये पूरा चैप्टर चलेगा। स्ट्रेस हो गया फोर्स अपॉन एरिया। आप देखोगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ मॉडुलस, वहाँ पे यही फॉर्मूला आपको एप्लीकेबल होगी। इसी फॉर्मूले से आपको डिफरेंट मॉडुलस निकालने होंगे, हुक्स लॉ इसी फॉर्मूला के आधार पे आपको निकालना होगा। तो काफ़ी important concept, different types of stress जो होंगे उनकी भी यही सेम मैथमेटिकल फार्मूला रहेगी, बट, आ, वहाँ पे खाली एप्लीकेशन, लोड की जो एप्लीकेशन है ना वो डिफरेंट रहेगी। तो स्ट्रेस हमने बोला internal resistance per unit area offered by a material, clear, या फिर मैथमेटिकली स्ट्रेस हो गया फोर्स अपॉन एरिया। नेक्स्ट जो स्ट्रेस होता है it is derived concept. Derived concept मतलब क्या बेटा, ये आपको दिखेगा नहीं, यानी कि एक बॉडी रेजिस्ट करती है बट ये आपको दिखेगा नहीं, बल्कि ये क्या है, ये है डिराइव्ड कॉन्सेप्ट, ये फंडामेंटल कॉन्सेप्ट नहीं है। क्लियर, ये है डिराइव्ड कॉन्सेप्ट। देखो यहाँ पे ये है कोई बॉडी यहाँ पे, ठीक, कोई बार मैंने लिया, इसको हम कहते हैं बार, क्लियर, या फिर आप बोलो क्यूबाइड यहाँ पे। तो ये क्यूबाइड पे एक तो ये एक्सटर्नल फोर्स एफ लग रहा है एंड एक तो ये एक्सटर्नल फोर्स एफ लग रहा है, ये दोनों क्या है, एक्सटर्नल फोर्स, क्लियर।
या हम बोलेंगे अप्लाइड फोर्स, दोनों क्या है यहाँ पे टेंशन में, क्लियर। तो मैं यहाँ पे इस बार को यहाँ पे ब्रेक करता हूँ दो में, क्लियर, ताकि मैं यहाँ पे फ्री बॉडी डायग्राम ड्रा कर पाऊँ एंड मैं देखूँ कि इंटरनली बॉडी में क्या हो रहा है, ये जो फोर्स रेजिस्ट हो रहे हैं ये कहाँ पे हो रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे ब्रेक किया वन एंड टू में। तो देखो बेटा, ये है एक्सटर्नल फोर्स एफ, ये क्या चाहेगा, ये बॉडी को ऊपर ले जाना चाहता है, बट यहाँ पे जो इंटरनल फोर्स है ना ये बॉडी को नीचे रख रहा है, यानी कि ये बॉडी के जो एक्सटर्नल फोर्स है ना उनको रेजिस्ट कर रहा है। क्या कर रहा है, एक्सटर्नल फोर्स को रेजिस्ट कर रहा है। सेम यहाँ पे फोर्स नीचे ले जा रहा है बॉडी को, बट ये जो फोर्स है ना ये बॉडी को कहाँ पे ले जाएगा, ऊपर, यानी कि जो इंटरनल फोर्स रेजिस्ट कर रहा है एक्सटर्नल फोर्स को पर यूनिट एरिया, ये एरिया जो यहाँ पे इन्वॉल्व है यही कहलाता है स्ट्रेस। तो ये देखिए बेटा, ये हो गया स्ट्रेस यहाँ पे डेवलप, क्लियर। अब ये जो स्ट्रेस है ना ये आपको दिखेगा नहीं, क्योंकि अगर ये बॉडी है यहाँ पे, कोई बॉडी है यहाँ पे थ्री डी बॉडी, तो मैं बॉडी को क्या कर रहा हूँ, खींच रहा हूँ, तो ये बॉडी रेजिस्ट कर रही है, ये आगे नहीं जाना चाहती है, ये राइट वर्ड में नहीं जाना चाहती है, ये फोर्स को रेजिस्ट कर रही है, बट ये इंटरनली कर रही है, जो इसका इंटरनल यहाँ पे मटेरियल है यही रेजिस्ट कर रहा है, ये आपको दिखेगा नहीं, तभी हम बोलते हैं स्ट्रेस is derived concept. काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट है यहाँ पे जो स्ट्रेस होता है it's a tensor quantity. क्या होती है, टेंसर क्वांटिटी। तो यहाँ पे देखते हैं क्वांटिटी हमने दो पढ़े थे, एक पढ़ा था स्केलर क्वांटिटी एंड then हमने पढ़े थे वेक्टर क्वांटिटीज, क्लियर। वहाँ पे मैंने मेंशन किया कि जो स्ट्रेस होता है it is a vector quantity, that is true, that is true, but यहाँ पे अगर हम मोर एक्यूरेसी की बात करें या मोर एक्यूरेटली बात करें तो जो स्ट्रेस होता है it is a vector, it is a tensor quantity. क्या होती है बेटा, it is a tensor quantity, clear. तो ये होती है एक्चुअल में टेंसर क्वांटिटी, ये आपको याद रखना है। एक्चुअल में क्या होती है ये, ये होती है टेंसर क्वांटिटी। अब टेंसर क्वांटिटी क्या होती है, हमने देखा स्केलर जिसमें मैग्नीट्यूड होता है, बट हमने देखा फिर वेक्टर जहाँ पे मैग्नीट्यूड हो, डायरेक्शन हो, बट यहाँ पे क्या होता है, एक तो मैग्नीट्यूड होता है, ठीक, मैग्नीट्यूड होता है, दूसरी डायरेक्शन होती है, एंड थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग यहाँ पे प्लेन इन्वॉल्व होता है। क्या होता है, प्लेन। क्या होता है यहाँ पे इन्वॉल्व, प्लेन, कहाँ पे, स्ट्रेस में, इसलिए हम इसको कहते हैं टेंसर। क्या बोलते हैं, टेंसर, यानी कि magnitude, direction and plane of application. तो तीन चीजें जहाँ पे इन्वॉल्व है वो क्या कहलाती है टेंसर क्वांटिटी। बट अगर टेंसर ऑप्शन में ना दिया जाए तो आप यहाँ पे लोगे वेक्टर क्वांटिटी। तो स्ट्रेस जो है ये है वेक्टर क्वांटिटी, ठीक। अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आपको यहाँ पे डिसाइड करना है। यहाँ पे I will clear your doubt with the help of यहाँ पे एमसीक्यू। यहाँ पे एमसीक्यू एक लिया है मैंने, तो यहाँ पे देखते हैं बेटा।
देखो बेटा, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ पे? पहला क्वेश्चन सिंपल है, which of the following is a vector quantity. ठीक, आपको खाली यहाँ पे डिसाइड क्या करना है, which of the following is a vector quantity. तो ऑप्शन में दिया गया है specific gravity, then stress, then speed, then strain. तो यहाँ पे डायरेक्ट बनेगा स्ट्रेस, क्योंकि ये है वेक्टर क्वांटिटी। बाकी स्पेसिफिक ग्रेविटी ये होती है यूनिटलेस, या हम बोले डायमेंशनलेस। स्पीड होती है क्या बेटा? स्पीड होती है स्केलर क्वांटिटी। स्ट्रेन क्या होती है? Strain again dimensionless. Clear? And stress जो है यहाँ पे that is a vector quantity. Clear? Next question देखो बेटा, यहाँ पे अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आपको चुनना है। Stress is a direct quantity, तो यहाँ पे scalar, vector, tensor. We know that कि जो हमने अर्ली, अ, जो क्लासेस हैं या फिर अर्ली जो चैप्टर्स हैं वहाँ पे हमने पढ़ा था कि जो स्ट्रेस होता है it is a vector quantity, but more accurately जो है दैट इज टेंसर। बट अगर यहाँ पे ऑप्शन में टेंसर ना दिया जाए, यहाँ पे स्केलर दिया जा, जाता वेक्टर, देन यहाँ पे बोथ, ऑप्शन सी में बोथ, ऑप्शन डी में नन, तो आपको वहाँ पे वेक्टर चूज करना है। तो जब दोनों ऑप्शन दिए जाएं, वेक्टर भी टेंसर भी, तो आप चूज करोगे टेंसर। जब खाली वेक्टर दिया जाएगा तो you will choose vector. Clear? Next अब देखते हैं हम difference between stress and pressure. Clear? Difference between stress and pressure. अब डिफरेंस क्या होती है देखो बेटा, यहाँ पे आपको डायग्राम से यहाँ पे सारी चीजें समझनी है। क्लियर? देखो ये है यहाँ पे फोर्स, ये क्या लग रहा है? ये लग रहा है एक्सटर्नली। क्या लग रहा है? एक्सटर्नली। ठीक, स्ट्रेस हमने देखा जो इंटरनल फोर्स डेवलप हो रहा है पर यूनिट एरिया, वो क्या है? स्ट्रेस। अब प्रेशर क्या है? जो एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है ना, जो हमको दिखता है, ये है कोई मार्कर, यहाँ पे मैं मार्कर को खींच रहा हूं एक्सटर्नली, आपको दिख रहा है कि मैं मार्कर को पुल कर रहा हूं, तो ये जो पुल लगेगा पर यूनिट एरिया यही कहलाएगा प्रेशर। ये जो फोर्स लगेगा पर यूनिट एरिया यही कहलाएगा प्रेशर। यानी कि जो प्रेशर होता है that is force upon area. But ये जो फोर्स है ना, ये है एक्सटर्नल। क्या है? एक्सटर्नल फोर्स, यानी कि प्रेशर होता है external force per unit area. Stress की अगर मैं बात करूं, स्ट्रेस भी होता है force upon area, but difference कहां पे है? ये जो फोर्स है यहाँ पे ये है इंटरनल। क्लियर? तो आज के बाद आपका डाउट हमेशा के लिए क्लियर कि प्रेशर होता है external force per unit area, stress होता है internal force per unit area. अब आपको अगर कोई भी पूछे तो without any doubt you should be able to से हिम कि प्रेशर होता है external force per unit area and stress होता है internal force per, uh, per unit area. Clear? तो यहाँ पे इंटरनली फोर्स लग रहा है, ये वाला फोर्स, ये और ये, एंड प्रेशर में एक्सटर्नली जो फोर्स है ना वो लग रहे हैं। क्लियर? बट जो, अ, फॉर्मूला है, मैथमेटिकल फार्मूला है, वो सेम रहेगी, यानी कि force upon area, unit same रहेंगे, डायमेंशन सेम रहेंगे दोनों के लिए। तो यहाँ पे अब हम देखते हैं यूनिट्स एंड डायमेंशन।
प्रेशर के। एंड यहाँ पे जनरली स्ट्रेस से हम देखेंगे क्योंकि वही सेम रहेंगे प्रेशर के लिए। तो स्ट्रेस क्या होता है? Stress is equal to force upon area, clear, force upon area. अब फोर्स का यूनिट न्यूटन, एरिया का यूनिट मीटर स्क्वायर, तो newton metre square is the unit of stress, यहाँ हम बोलेंगे प्रेशर का यूनिट। एंड और इसको हम बोलते हैं बेटा पास्कल, अगर आपको याद होता है पी ए पास्कल, तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर या फिर पास्कल। एक और फॉर्म में आपको पूछा जाएगा कि which of the following is not the unit of stress और प्रेशर। तो देखो न्यूटन क्या होता है, न्यूटन होता है K G into metre per second square, क्योंकि न्यूटन क्या होता है मैस इंटू एक्सेलरेशन, तो मैस के लिए के जी, एक्सेलरेशन के लिए metre per second square divided by metre square, clear. यहाँ पे एरिया का मीटर एंड मीटर यहाँ पे कैंसिल, यहाँ पे क्या बचेगा K G divided by metre into second square. तो आपको पेपर में कोई सा भी एक दिया जाएगा, या फिर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर या फिर पास्कल या फिर K G divided by metre per second square. You have to remember all of these, यानी कि तीनों को आपको याद रखना है। आपको ऑप्शन में कोई भी दिया जाएगा which of the following is not the unit of stress, which of the following is not unit of pressure, तो आपको आइडेंटिफाई करना होगा, क्लियर। नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पे बात करूँ डायमेंशन की, तो स्ट्रेस होता है फोर्स अपॉन एरिया, क्लियर। तो फोर्स के dimension M one L one T minus two, clear, divide by area के L two, clear. L one और एल टू यहाँ पे कैंसिल, तो यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा एम वन, एल वन नीचे बचा वो ऊपर जाएगा, वो बनेगा L minus one and T minus two. तो M one L minus one T minus two, M one L negative one T negative two, clear. तो ये बनेंगे dimension. Next types of stress. अब जो स्ट्रेस होता है ये होता है जनरली दो टाइप का, एक तो होता है नॉर्मल स्ट्रेस, ठीक, normal N O R M A L पहला ए, एंड जो बी टाइप होता है दैट इज शियर, ठीक, normal stress and shear stress. हमने देखा normal force and we saw shear force. अब नॉर्मल फोर्स के कारण जो स्ट्रेस डेवलप होंगे वो क्या लाएँगे, normal stress, and shear stress के कारण जो स्ट्रेस डेवलप होंगे वो क्या कहलाएँगे, वो क्या लाएँगे बेटा क्या, शियर स्ट्रेस। सिंपल, काफ़ी ईजी है क्योंकि आपने अंडरस्टैंड किया नॉर्मल फोर्स क्या होता है, शियर फोर्स क्या होता है, एंड यहाँ पे नॉर्मल फोर्स के कारण normal stress and shear force के कारण शियर स्ट्रेस डेवलप होंगे। अब जो नॉर्मल फोर्स होता है ना, ये फर्दर थ्री कैटेगरीज में डिवाइड होता है, वन टू एंड थ्री, ठीक। वन क्या है, one is axial, axial stress, ठीक, A X I A L, then bending stress, B N B N D I N G bending stress. Third one is bearing. ठीक, थर्ड वन क्या है यहाँ पे? थर्ड वन है यहाँ पे bearing, B E A R I N G. तो तीन टाइप के स्ट्रेस होते हैं, axial stress, bending stress and bearing stress. Clear? कहाँ पे? नॉर्मल में। तो नॉर्मल के तीन टाइप, जनरल स्ट्रेस के दो type, normal stress, shear stress. फिर नॉर्मल के बच्चे निकलते हैं, तीन बच्चे, axial stress, bending stress and bearing stress. Clear? ध्यान आपको देना होगा खाली यहाँ पे एक्सियल स्ट्रेस पे। क्लियर? या फिर हम बोले डायरेक्ट यहाँ पे नॉर्मल एंड शियर पे आपको नॉर्मल स्ट्रेस जब भी स्ट्रेस डेवलप होगी perpendicular to the surface, shear stress when stress developed is parallel to the surface, तो वो क्या लाएगी? Shear stress. क्लियर? देखो बेटा, अब एक्सियल जो है ना, it can be axial tension, it can be axial compression. तो या तो एक्सियल टेंशन होगा या फिर एक्सियल कंप्रेशन में होगा। क्लियर? आगे देखते हैं, यहाँ पे समझते हैं। यहाँ पे ये है कोई ब्लॉक, यहाँ पे क्या है? ब्लॉक। ये ब्लॉक पे मैंने क्या किया? अप्लाई किया टेंशन। क्या किया? अप्लाई टेंशन। तो ये कहलाएगा एक्सियल टेंशन। एंड जो स्ट्रेस यहाँ पे इंटरनली डेवलप होंगे ना, यहाँ पे इंटरनली डेवलप होंगे, क्योंकि ये किधर ले जा रहा है? राइट वर्ड, तो ये चाहेगा लेफ्ट वर्ड जाना, एंड ये चाहता है लेफ्ट वर्ड, तो इंटरनली एक और प्लेन चाहेगा राइट वर्ड में। तो इंटरनली यहाँ पे स्ट्रेस कुछ यूँ डेवलप होंगे, यहाँ पे कुछ क्रैक्स यूँ डेवलप होंगे, तो इनको हम बोलते हैं टेंशन स्ट्रेस, क्योंकि जो एक्सटर्नल फोर्स लग रहे हैं they are tension and they are normal, they are normal, या फिर हम बोलें एक्सियल। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए कंप्रेशन में अगेन स्ट्रेस जो लग रहे हैं नॉर्मल लग रहे हैं। नॉर्मल में अगर हम डीप बात करें तो एक्सियल लग रहे हैं, तो एक्सियल कंप्रेशन, एक्सियल टेंशन। तो यहाँ पे जो स्ट्रेस डेवलप होंगे वो कुछ यूँ होंगे, यानी कि आप मटेरियल को क्या कर रहे हो, आप मटेरियल को दबा रहे हो। ये है कोई मटेरियल यहाँ पे, तो आप मटेरियल को दोनों साइड में दबा रहे हो, तो ये मटेरियल क्या करेगा, ये सेंटर में कहीं पे बल्ज यानी कि ब्रेक होगा, तो ये सेंटर में बल्जिंग, यहाँ पे ये जो है ना ये बल्जिंग होती है, इसको हम बोलते हैं बल्जिंग, तो ये बल्ज करेगा। क्लियर? तो यहाँ पे जो स्ट्रेस डेवलप हुए ये हुए कंप्रेशनल स्ट्रेस। क्लियर? नेक्स्ट हम बात करेंगे नॉर्मल में ही टाइप टू बेंडिंग स्ट्रेस। ये है कोई स्ट्रक्चर, यहाँ पे कोई बिल्डिंग आपने देखी होगी, तो ये बिल्डिंग का कहलाता है बीम। क्लियर? ये होते हैं बीम, ये होते हैं जिनको हम पिलर बोलते हैं आम लैंग्वेज में, बट टेक्निकल लैंग्वेज में इनको कहा जाता है कॉलम। ये है कॉलम यहाँ पे, ये है कॉलम, ये है कॉलम। क्लियर? तो बेंडिंग कहाँ पे होती है? बेंडिंग होती है जनरली बीम में। कहाँ पे बेंडिंग होती है? बीम में। तो देखो बेटा, ये है बीम, ये बीम पे मैंने क्या किया, फोर्स अप्लाई किया। क्या किया यहाँ पे, बीम पे फोर्स अप्लाई। अब ये बीम क्या करेगी, ये बीम यहाँ पे कुछ बेंड करेगी यूँ। क्लियर? ये बीम कुछ यूँ बेंड करेगी। क्लियर? प्रैक्टिकल में इतना बेंड नहीं होता है, मामूली एम एम उसमें बेंडिंग होती है। क्या होती है? एम एम उसमें two M M, three M M, four M M, clear, इतना बेंड होता है। तो ये जो बेंड बीम की, तो इस बेंडिंग के कारण यहाँ पे स्ट्रेस डेवलप होंगे। क्या डेवलप होंगे? स्ट्रेस। यहाँ पे टॉप में भी एंड बॉटम में भी स्ट्रेस डेवलप होंगे, इनको हम बोलेंगे बेंडिंग स्ट्रेस। शॉर्ट में याद रखिए, डेप्थ में नहीं जाना है।
नेक्स्ट बियरिंग स्ट्रेस। अब बियरिंग स्ट्रेस कब होता है? जब दो स्ट्रक्चर्स या दो बॉडीज आपस में कांटेक्ट में हो एंड कंप्रेशन में हो, तो वहाँ पे जो स्ट्रेस डेवलप होते हैं दे आर बियरिंग स्ट्रेस। खाली नाम आपको याद रखने हैं, बाकी जितने भी फार्मूलाज मैं बता रहा हूँ जिनके लिए इंपॉर्टेंट है वही आप लेके चलो। क्लियर? तो bearing stress, bearing stress develop होता है कहाँ पे? जहाँ पे देखो यहाँ पे, यहाँ पे एक तो बीम यहाँ पे है एंड दूसरा यहाँ पे कॉलम आ रहा है, तो दोनों यहाँ पे सपोर्टेड हैं। क्या है? सपोर्टेड, यानी कि अगर ये यहाँ पे है बीम एंड इस पे यहाँ पे क्या सपोर्ट कर रहा है, इस पे यहाँ पे कॉलम सपोर्ट कर रहा है, तो जहाँ पे भी ये सपोर्ट करते हैं वहाँ पे जो स्ट्रेस डेवलप होती है दैट इज बियरिंग स्ट्रेस। तो देखो ये क्या चाहता है, कॉलम या पिलर, ये नीचे की ओर इसका फोर्स या फिर लोड लग रहा है, एंड ये जो यहाँ पे फाउंडेशन है ना, इसका जो, जो यहाँ पे स्ट्रेस डेवलप होगी ना वो ऊपर की ओर लगेगी, तो इसी हम, इसी को हम बोलते हैं क्या, bearing stress. Clear? Next, next हम बात करेंगे यहाँ पे शियर स्ट्रेस की, type two, normal stress and shear stress. तो शियर स्ट्रेस जो होता है बेटा, तो शियर स्ट्रेस मैंने बोला जब भी फोर्स क्या लगेगा, जब भी फोर्स लगेगा शियर फोर्स। तो देखो बेटा यहाँ पे शियर फोर्स लग रहा है, एक फोर्स इधर की ओर लग रहा है, एक इधर की ओर, यानी कि बॉडी जो है ना यहाँ पे एक्चुअल में क्या होता है, यहाँ पे बॉडी स्लाइड करती है। देखो बेटा ये हो गया कुछ यूँ, यहाँ पे एक और बॉडी, तो ये बॉडी इधर की ओर जाती है, ये बॉडी इधर की ओर जाती है, तो यहाँ पे, यहाँ पे इस जो कॉन्टैक्ट सरफेस है यहाँ पे, यहाँ पे जो स्ट्रेस डेवलप होंगे वो होंगे शियर स्ट्रेस यहाँ पे, या फिर यहाँ पे, यानी कि स्प्लाइसिंग के कारण या फिर स्लाइसिंग के कारण जो स्ट्रेस यहाँ पे डेवलप होंगे वो होंगे शियर स्ट्रेस, यानी कि जो स्ट्रेस डेवलप हो रहे हैं वो हो रहे हैं पैरेलली या हो रहे हैं 180 डिग्रीज पे। नेक्स्ट हम बात करेंगे स्ट्रेन की। अब स्ट्रेन क्या होती है यहाँ पे समझते हैं। स्ट्रेन होती है जब भी आप किसी बॉडी पे या किसी भी सरफेस पे आप फोर्स अप्लाई करते हो। देखो बेटा यहाँ पे यह है कोई बॉडी, इस बॉडी पे मैंने क्या किया, इस बॉडी को मैंने पुल किया, क्या किया, पुल। अब जब मैंने इस बॉडी को खींचा, क्लियर, अगर मैं एक साइड से इस बॉडी को यहाँ पे बांधे रखूँ यानी कि फिक्स रखूँ, तो एक साइड में पुल कर रहा हूँ, तो ये बॉडी कुछ यूँ आगे जाएगी, क्लियर, कुछ यूँ खींचेगी, यानी कि इसकी जो लेंथ है ना कुछ वो इंक्रीज होगी। लाइक आप देखते हो आ, जो इलास्टिक होता है, जब आप इलास्टिक को स्ट्रेच करते हो, क्या करते हो, स्ट्रेच, एक साइड से आप बांधे रखो, दूसरे साइड से आप स्ट्रेच करो, तो इलास्टिक की जो ओरिजिनल लेंथ है ना वो चेंज होगी। क्लियर होगी कि नहीं? हाँ होगी चेंज। तो अगर यहाँ पे इनिशियल लेंथ है एल, क्लियर, इनिशियल लेंथ है एल एंड जो चेंज इन लेंथ है डेल्टा एल, यानी कि मैं मानूँगा यहाँ पे स्मॉल चेंज हो रही है, तो हम बोलते हैं यहाँ पे इन टर्म्स ऑफ लेंथ में यहाँ पे बात कर रहा हूँ, तो स्ट्रेन जो होती है that is change in dimension divide by original dimension. तो चेंज यहाँ पे कितना आई, तो चेंज यहाँ पे delta L divide by original length क्या थी, ओरिजिनल लेंथ थी एल, तो यही कहलाता है स्ट्रेन। तो स्ट्रेन हो गया change in dimension divide by original dimension, delta L upon L. It can be change in area, यानी कि delta A upon A divide by original area. It can be change in volume divided by original volume. It can be change in shape divided by original shape, यानी कि ऊपर चेंज, ऊपर चेंज आ रही है, नीचे क्या आ रहा है डिनोमिनेटर में, डिनोमिनेटर में आ रहा है एक्चुअल, यानी कि ओरिजिनल। यानी कि यहाँ पे हमने देखा ओरिजिनल लेंथ इतनी थी बार की, बट ये बार को हमने स्ट्रेच किया या फिर टेंशन दिया तो ये बार की लेंथ जो है ना वो इंक्रीज हुई। तो चेंज इन लेंथ चाहे इंक्रीज हो या फिर डिक्रीज हो, बट चेंज हो रही है डिवाइड बाय ओरिजिनल लेंथ, तो यही कहलाता है स्ट्रेन। अब यहाँ पे अगर हम डायमेंशन की बात करें तो change in length divide by original length, तो ऊपर क्या है लेंथ, नीचे क्या है लेंथ। यानी कि अगर हम यूनिट की बात करें चेंज इन लेंथ मैं बोलूँगा लेट मीटर्स में होगी, क्योंकि जनरली एम एम में हो, एम एम में होगी, हम एम एम को मीटर में कन्वर्ट करेंगे। तो मीटर अपॉन लेंथ क्या है नीचे मीटर में, मीटर और मीटर यहाँ पे कैंसिल, तो यहाँ पे नो यूनिट। तो स्ट्रेन के लिए no unit and no dimension, यानी कि डायमेंशन लेस एंड यूनिट लेस, काफ़ी इंपॉर्टेंट, कॉपी में नोट डाउन करो। नेक्स्ट है यहाँ पे टाइप्स ऑफ स्ट्रेन। अब स्ट्रेन के होते हैं तीन टाइप, पहला longitudinal strain, then volumetric strain, then shear strain. Clear, एक एक को हम यहाँ पे देखते हैं। क्लियर, ये है यहाँ पे बेसिक चीज़ें, आगे जाकर इन्हीं चीज़ों को आपको अप्लाई करना है, इन्हीं चीज़ों के, आ, इन्हीं चीज़ों को लेकर आपको डिफरेंट जो मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी होते हैं उनको आपको डिराइव करना है या फिर उनकी डेफिनेशन आपको समझना है। तो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन, लॉन्गिट्यूडनल यहाँ पे लॉन्गिट्यूडनल यानी कि अलोंग लेंथ, लेंथ की बात हो रही है। क्लियर, यहाँ पे लेंथ की बात हो रही है। तो देखो बेटा, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन होती है change in length divide by original length. ये है कोई बार, यहाँ पे क्या है कोई बार, यहाँ पे बार है एक साइड में फिक्स एंड दूसरे साइड में मैंने पुल किया। क्लियर, मैंने पुल किया, जब भी मैंने पुल किया तो इस बार की जो ओरिजिनल लेंथ है ना ये चेंज हो जाएगी, यानी कि ये यहाँ तक पहुँचा, यानी कि ये हो गया डेल्टा एल, ये है increase in length, delta L है यहाँ पे इंक्रीज इन लेंथ, एंड इतनी जो है ना यहाँ पे इतना पोर्शन, ठीक, ये है ओरिजिनल लेंथ, ठीक, ये है यहाँ पे ओरिजिनल लेंथ। क्लियर, तो स्ट्रेन क्या होता है, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन होती है change in length divide by original length. तो यहाँ पे लेंथ क्या हुई, इंक्रीज हुई। क्लियर, क्योंकि टेंशन में था। अब अगर हम बार को लें कहाँ पे, कंप्रेशन में, यानी कि हम बार को एक साइड में बार को पकड़े रहें एंड दूसरे साइड में बार को दबाएँ, क्या करें, दबाएँ, तो देखो यहाँ पे चेंज क्या आएगी, तो ये बार क्या करेगा, ये कुछ यूँ चेंज हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे ये इतना शॉर्ट हो जाएगा, क्या हो जाए, हो जाएगा शॉर्ट, यानी क्योंकि मैं यहाँ पे एक साइड में बा, बार को पकड़ रहा हूँ एंड दूसरे साइड में बार को यहाँ पे पुश कर रहा हूँ अंदर की ओर। क्लियर, तो इतना चेंज यहाँ पे आया, यानी कि इतना ये शॉर्टन हो गया। तो हम बोलेंगे अगेन जो स्ट्रेन होगी यहाँ पे, स्ट्रेन को हम डिनोट करते हैं जनरली ई, ये वाला ई, इसको बोलते हैं एप्सिलॉन। तो यहाँ पे क्या स्ट्रेन होगी डेल्टा एल अपॉन एल, इतना हो गया डेल्टा एल यहाँ पे, एंड एक्चुअल में क्या है यहाँ पे एल लेंथ, क्लियर। तो ये है एक्चुअल लेंथ यहाँ पे, क्लियर बेटा। एंड इतनी जो यहाँ पे शॉर्टन हो रही है दैट इज डेल्टा एल, चाहे शॉर्टन हो या फिर इंक्रीज हो, दोनों केस में हम बोलते हैं change in length divide by original length. Compression में क्या हो रहा है, शॉर्टन हो रहा है, एंड जब टेंशन फोर्स लग रहा है तब इंक्रीज हो रही है length, clear. Volumetric strain, volumetric strain क्या होती है? वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन होती है change in volume divided by original volume. Change in volume, volume क्या होती है? Three D figure, change in volume divide by original volume. देखो बेटा, अगर यहाँ पे मैं फोर्स अप्लाई करूँ किसी भी सरफेस पे चारों तरफ या इस सरफेस पे चारों तरफ हर साइड में फोर्स अप्लाई करूँ, तो ये जो शेप है ना यहाँ पे थ्री डी शेप, ये यहाँ पे कुछ शॉर्टन हो जाएगी। क्या हो जाएगी बेटा? ये कुछ यहाँ पे शॉर्टन हो जाएगी। देखो देखो जो हमारा क्यूब, बड़ा वाला क्यूब था, ये अब शॉर्ट हो जाएगा, क्लियर, ये अब शॉर्ट हो जाएगा। देखो यहाँ पे ये है कोई क्यूब, यहाँ पे देखो क्यूबाइड या फिर क्यूब है ना, मैं इसको हर साइड में दबा रहा हूँ, इस साइड भी, इस साइड भी, यहाँ पे भी। ये क्या हो जाएगा, ये यहाँ पे दब जाएगा, चारों तरफ से ये दब जाएगा, या फिर हम बोले इसके छह फेस होते हैं, तो हर साइड में ये क्या करेगा, ये दब जाएगा। तो यहाँ पे अगर ये ब्लू वाला बड़ा था, अब ये बना छोटा वाला, तो बड़े वाला का बड़े बड़ा वाला जो क्यूब है ना, इस इसका अपना वॉल्यूम होगा, एंड जो छोटा वाला है ना इसका अपना वॉल्यूम होगा यहाँ पे। तो वही हम बोलेंगे चेंज इन वॉल्यूम, यानी कि जो नया वॉल्यूम होगा ये ब्लैक वाले का divided by original volume. Original volume यहाँ पे यानी कि जो ब्लू वाला है ना इसका वॉल्यूम क्या होगा, क्लियर। तो ये कहलाता है वॉल्यूमेट्रिक, वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन, यानी कि change in volume divide by original volume. Next है यहाँ पे शेयर स्ट्रेन, अगेन काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे समझना। शेयर स्ट्रेन क्या होता है, जब भी हमारा फोर्स सरफेस पे क्या लगे, जब भी हमारा फोर्स सरफेस पे लगे शेयर फोर्स, क्लियर, यानी कि पैरेलल फोर्स, यानी कि ये है यहाँ पे कोई बॉडी, क्लियर, ये है कोई बॉडी, एंड मैं बॉडी पे यहाँ पे पैरेलल फोर्स लगा रहा हूँ या फिर यूँ लगा रहा हूँ। तो अगर ये बॉडी यूँ है फिक्सड, तो इस बॉडी पे मैं फोर्स लगा रहा हूँ तो ये कुछ यूँ डाइवर्ट हो रही है। तो इनिशियली बॉडी कुछ यूँ थी, यूँ बॉडी की एक्चुअल शेप यहाँ पे थी, अब बॉडी कुछ यूँ हो, हो रही है, तो इसे हम कहते हैं शेयर स्ट्रेन। तो ये होती है शेयर फोर्स के कारण। देखो बेटा यहाँ पे समझो, जो बेस है ना यहाँ पे ये फिक्स रहेगी, क्योंकि फोर्स जो है ना ये ऊपर लग रहा है, तो नीचे जो बेस है ना ये फिक्सड रहेगी। तो बेस जो है ना कुछ यूँ फिक्सड यहाँ पे रहेगी यहीं से, एंड चेंज कहाँ पे आएगी, चेंज यहाँ पे ऊपर में आएगी, क्लियर। तो ये कुछ इनिशियली यूँ था, अब ये कुछ यूँ होगा, क्लियर। तो यहाँ पे कुछ एंगल बन रही है, इस एंगल को हम बोलेंगे थीटा। क्या बोलेंगे हम? थीटा। क्या बोलेंगे बेटा हम यहाँ पे? थीटा। क्लियर। ये है कुछ अपनी लेंथ एल, ओरिजिनल लेंथ एल यहाँ पे बार की, एंड लेट इतना मैं बोलूँगा ये इतना डाइवर्ट हो रहा है, कितना डेल्टा एक्स यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे डेल्टा एक्स यहाँ पे इसमें चेंज आ रही है, फिर डिस्प्लेसमेंट हो रही है, ठीक। पहले इतना था, अब यहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट हो रही है तो मैं बोलूँगा यहाँ पे डेल्टा एक्स डिस्प्लेसमेंट हो रही है ये टॉप में। तो स्ट्रेन क्या होती है? स्ट्रेन होती है एक्चुअल में यहाँ पे टेन ऑफ थीटा, यानी कि टेंजेंट ऑफ थीटा, यानी कि जो एंगल बन रही है अगर इसका आप टेंजेंट निकालोगे वही होगी यहाँ पे शियर स्ट्रेन। क्या होगी? Shear strain. क्लियर। तो टेन ऑफ थीटा क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन बेस, यानी कि परपेंडिकुलर क्या है यहाँ पे? डेल्टा एक्स अपॉन एल। तो ये हो गया यहाँ पे शियर स्ट्रेन, यानी कि कितना चेंज आ रहा है शियर फोर्स के कारण डिवाइड बाय ओरिजिनल, ठीक। तो ये था all about stress and strain. I hope आपको चीज़ें क्लियर होंगी, बल्कि ये एक बेसिक सा टॉपिक है। स्ट्रेस की अगर हम बात करें नॉर्मल, देखो बेटा यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, normal stress, shear stress, axial, bending, bearing, हर एक में जो फॉर्मूला है ना वो सेम रहेगी, फोर्स अपॉन एरिया। यानी कि अगर आपको कोई भी स्ट्रेस दिया जाए, आप बेटा एक्सियल स्ट्रेस निकालो, आपको फोर्स दिया जाएगा, एरिया, बेंडिंग स्ट्रेस निकालो, बियरिंग निकालो, शियर निकालो, नॉर्मल, आपको खाली अप्लाई करना है फोर्स अपॉन एरिया, ठीक। एंड डिफरेंस कहाँ पे आ रही है? डिफरेंस आ रही है डायरेक्शन में, फोर्स की डायरेक्शन क्या है, बाकी कुछ भी नहीं। क्लियर। तो आई होप ये लेक्चर आपको क्लियर हुआ, हुआ होगा। एंड अगर आपको कहीं पे भी डाउट हो तो लेक्चर को दो बार देखो एंड मेरे को कमेंट करो। क्लियर। नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे यहाँ पे जनरली, हुक्स लॉ को एंड स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व को। Till then take care, bye bye.